Hello friends, welcome to Bablee kitchen. आज मैं आपके साथ सफ़ेद लोबिया की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स में। तो चलिए देखते हैं सफ़ेद लोबिया की सब्ज़ी कैसे बनाई जाती है। इसको बनाने के लिए मैंने ये 250 ग्राम के करीब लोबिया लिया है, जिसको मैंने रात को भिगो दिया था। आप चाहें तो इसको 4-5 घंटे के लिए भी भिगो के रख देंगे तो भी ये भीग जाता है। मैंने रात को भिगो दिया था, सुबह बनाना था इसलिए। ये देखिए लोबिया फूल गया काफ़ी और अच्छी तरह से भीग चुका है। इसमें भी लोबिया हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके अंदर बहुत सारा प्रोटीन और फाइबर पाया जाता है। अब इसके अंदर तड़का लगाने के लिए ये मैंने एक प्याज मीडियम साइज़ का बड़ा बड़ा काट लिया है, 2 टमाटर थे और 2 से 3 हरी मिर्चें, थोड़ा सा लहसुन 1 टेबलस्पून के करीब और 1 चम्मच हमने अदरक लिया है। आधा इंच अदरक का टुकड़ा होगा और 5-6 कलियां लहसुन की। अब हम एक मिक्सर जार लेंगे। मिक्सर जार के अंदर प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्चें डाल के इसको हम ग्राइंड करके एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये हमने पेस्ट बना के रख ली इसकी और ये देखिए अच्छी तरह से ग्राइंड हो गया लहसुन अदरक भी। इसको एक साइड पे रख देंगे और उसी मिक्सर जार के अंदर अब हम टमाटर को ग्राइंड करके उसकी भी पेस्ट बना लेंगे, एक प्यूरी तैयार करेंगे। ये टमाटर भी ग्राइंड हो गए हैं। अब देखिए इसकी भी ये पेस्ट बन गई है। इसको भी हम एक साइड पे रख लेते हैं और एक कटोरी में निकाल लेंगे। ये टमाटर और अदरक लहसुन प्याज के पेस्ट बनके तैयार हो गई है। अब हम एक कुकर लेंगे और उसके अंदर एक कड़छी कुकिंग ऑयल डाल देंगे। जो भी आप तेल खाते हैं वो डाल दें। तेल गर्म हो जाए उसके अंदर हम प्याज लहसुन अदरक की जो पेस्ट बनाई है उसको डाल के इसको भूनेंगे। अच्छी तरह से भूनना है इसको जब तक इसका हल्का सा पिंक कलर ना आ जाए और पानी ना सोख ले सारा। अच्छी तरह से भून रहा है। जितना अच्छा मसाला भुनेंगे उतनी ही बढ़िया आपकी सब्जी बनके तैयार होगी। मसाला भूनने का ही सारा मसला है। जितना अच्छा आप सहज से मसाला भुनेंगे सब्जी आपकी उतनी ही टेस्टी बनेगी। अब इसको हमने थोड़ा मीडियम फ्लेम पे इसको भून लेना है प्याज को। देखिए पानी काफ़ी हद तक सूख गया। अभी हम इसको थोड़ा सा और भूनेंगे, हल्का सा कलर चेंज होने तक। ये देखिए काफ़ी अच्छी तरह से मसाला जो है हमारा प्याज का भुन चुका है, पानी बिल्कुल सोख लिया है इसने। अब मैं इसमें जो टमाटर की प्यूरी बना के रखी थी उसको डाल दूँगी और उसको भी डाल के इसको इकट्ठा भुनना है। मिक्स कर लेंगे इसको और अच्छी तरह से इसको भुनेंगे। अब हम इसमें थोड़े से बेसिक मसाले डाल देंगे। अच्छी तरह भून लें इसको भी। हल्दी आधा चम्मच, ये छोटा चम्मच है मेरा इसलिए अंदाजे से, और लाल मिर्च और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार। ये बेसिक मसाले डाले हैं, हल्दी, मिर्च और नमक। अभी नमक अपनी टेस्ट के अनुसार डालें। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ी गुठलियाँ होती हैं, ये सेंधा नमक है तो इसको थोड़ा सा कड़छी से हम दबा देंगे। अब इसके अंदर मैंने जो जार में प्यूरी बनाई थी टमाटर की, उसी का अंदर डाल के थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि मसाले अच्छी तरह भुन जाए और मिक्स हो जाए इसमें। अब हम इसको भूनेंगे जब तक ये तेल ना छोड़ दे, इतना इसको हमने भूनना है। अब इसके अंदर देगी मिर्च डाल देंगे कलर के लिए, थोड़ा सा ऑप्शनल है ये, आप अगर डालना चाहते हैं डालें, नहीं तो स्किप कर दें। 1 चम्मच देगी मिर्च और 1 चम्मच हमने इसमें सूखा धनिया डाल दिया है। इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। इसको भूनना है हमने। पानी अच्छी तरह सूख गया है, लेकिन अभी हमने इसको और भूनेंगे जब तक ये तेल ना छोड़ दे। 2 मिनट इसको ढक देंगे। ये देखिए, ढकने के बाद इसके अंदर से हल्का हल्का तेल रिलीज़ होना शुरू हो गया और मसाला हमारा अच्छी तरह भून गया है। अब हम इसके अंदर लोबिया डाल देंगे। लोबिया का पानी नहीं डालना, वो हमने निकाल दिया है, सिर्फ लोबिया डालना है, क्योंकि कई बारी वो वाई बादी कर जाता है, गैस कर देता है। थोड़ा सा इसको भून ले मसाले के साथ। हमारा अगर 1 कप लोबिया है तो हम 2-2.5 कप पानी डाल सकते हैं इसके अंदर, क्योंकि ये भीगा हुआ है। अगर भीगा हुआ नहीं है, ऐसे ही बनाना है तो उसमें आपको पानी ज़्यादा डालना पड़ेगा। तो ये आधा तो पहले ही पक जाता है जो भीग गया होता है। अब मैंने इसमें सिर्फ 2 से 2.5 कप पानी डाला है और इसको कुकर को बंद करके हम इसको 3-4 विसल आने तक पका लेंगे, 10 से 15 मिनट तक। और ये देखिए 4 विसल हो गई थी मेरी। उसके बाद मैंने देखिए इसको खोल के देखा, हमारा लोबिया अच्छी तरह से बन चुका है। बहुत ज़्यादा घुला हुआ भी अच्छा नहीं लगता, इसलिए थोड़ा खड़ा खड़ा बनाया मैंने और लोबिया अच्छी तरह गल चुका है। अब हम इसमें 1 चम्मच कसूरी मेथी को हाथ से मसल के इसको डाल देंगे और आधा चम्मच गरम मसाला। ये गरम मसाला मेरा घर का कुटा हुआ है। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसको देख सकते हैं। अब गरम मसाला डाल के इसको हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप हरा धनिया भी डाल सकते हैं, मेरे पास है नहीं इस समय तो मैंने नहीं डाला। ये लोबिया हमारा तैयार हो गया। अब इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इसको चावल के साथ भी खा सकते हैं, परांठे के साथ, नान, रोटी, किसी के साथ भी खाएं, आपको बहुत स्वाद आएगा। तो अगर आपको मेरी ये लोबिया की रेसिपी अच्छी लगती है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you and have a nice day. Next recipe में फिर मिलते हैं।